अब ये रोज किसी ना किसी को पकड़ लेते हैं, किसी ना इसको गिरफतार कर लिया, उसको गिरफतार कर लिया, ये कर लिया, एक कोई चंदन रे और उनको टॉर्चर करकरके, धंकियां दे दे के, मेंटली टॉर्चर करके, फिजिकली टॉर्चर करके, थर्ड डिग्री करके, उनसे केजरीवाल का नाम ले लो, मनी सिसोधिया का नाम ले लो, इनको फसाओ, उनको किया जा रहा है कोई चंदन रेड़ी है, उनको जानते भी नहीं है कौन है चंदन रेड़ी को इतना मारा, इतना मारा यह उसकी medical report है चंदन रेड़ी की medical report में लिखा है, patient has alleged trauma to both ears and face by ED officers on 16th September 2022 and 17th September 2022, patient ने दोनों कानों पे और face पे ED officers के द्वारा पिटाई हुई 16th September और 17th September को ऐसा कहा, patient complaining of, यह है कि सुनाई नहीं दे रहा और jaw pain on opening mouth और investigation पे पता चला, right ear mild to moderate mixed hearing loss, left ear severe to profound mixed hearing loss उसके कान के परदे फट गए, उसको सुनाई नहीं दे रहा ऐसा चंदन रेड़ी से ED क्या अगलवाने की कोशिश कर रही थी उसको क्या कहने का दबाव डाला जा रहा था कि उसकी इतनी पिटाई करी कि उसके कान के परदे पट गए उसको किस कागस पे दस्खत करने के लिए कहा जा रहा था और उसने जूट बोलने से मना कर दिया तो उसकी पिटाई की उन्होंने इसके बाद अरुन पिल लई है कोई उनको धमकियां दी गई टॉर्चर किया गया उन्होंने अपना बयान वापस ले लिया अगले दिन उस दिन तो उनसे कुछ लिखवा लिया कहीं साइन करा लिया लेकिन उसके दो चार दिन बाद उन्होंने कोट में बयान दिया भूशन बेलगवी से टॉर्चर करके ये पांच नाम तो मेरे पास ही है पता नहीं है ऐसे कितने लोग हैं जिन लोगों को टॉर्चर करकर के बयान लिये गए ये हो क्या राय एक के बाद एक एक के बाद एक एक के बाद एक और उसको बोलते हैं कि यह तो इस कागस पर साइंग कर दे, नहीं तो तेरी पत्नी को और तेरी पिता जी को भी जेल भीज रहे हैं, यह चल क्या रहा है। मैं प्रधान मंत्री जी से पूछना चाता हूँ यह चल क्या रहा है। जहां कोई घोटाला नहीं हुआ वहाँ पे कोशिश की जा रही है जबरदस्ती करके लोगों से जबरदस्ती करके मार के पीट के धंकियां दे के बयान लिखवाने की। एक व्यक्ति है उससे कहा गया कि कल देखते हैं तेरी बेटी उसकी दो जवान बेटी आएं कल देखते हैं तेरी बेटी कॉलिज कैसे पहुंचती है। ये जाँच चल रही है इन लोगों के एक व्यक्ति है उसके वकील ने कोट में खड़े होके कहा कि हमारे मुख्किल के मेरे मुख्की के उपर दबाव डाला जा रहा है कि दिल्ली के पॉलिटीशन का कोट के अंदर खड़े होके उसने बोला कि मेरे मुख्किल के उपर दबाव डाला जा रहा है कि आप मदिली के politicians का नाम लीजे ये इनकी जाँच चल रही है इस सारी जाँच करने के बाद एक साल जाँच करने के बाद ये आरोप लगाते हैं कि 100 करोड रुपए की रिश्वत ली गई और दी गई वो 100 करोड रुपए कहा है एक नया पैसा एक नया पैसा कहा है वो 100 करोड रुपए सब इतनी 400 से ज़्यादा रेड हो चुकी है मनीज सोदिया जी के घर पे रेड हो गई इतने सारे दूसरे लोग वो पैसा मिल है कहां एक नया पैसा नहीं मिला 100 करोड रुपय का ना कोई ज्वेलरी मिली ना कोई मनीज जी के घर पे गद्दे भी फाड़ दिया इन्होंने उनके गाउं भी हो आए उनके बैंक लॉकर भी छानमारे कुछ नहीं मिला 100 करोड में से फिर आरोप लगाया कि 100 करोड रुपया गोवा के चुनाव में इस्तेमाल हुआ जी गोवा के हमारे जितने वेंडर्स थे जिन से हमने काम कराया था सारे वेंडर्स पे रिड़ मार चुके ये लोग सारे वेंडर्स को इन गिरफतार करकर के स्टेटमेंट ले चुके वहां कुछ नहीं मिला सारी पेमेंट चेक से हुई है हमारी सारा हिसाब किताब इलेक्शन कमिशन को दिया वहां भी कुछ नहीं मिला गोवा चुनाव के अंदर निको देला नहीं मिला तो पैसा गया गा? अगर रिश्वत ली तो पैसा गया गा? अरे पैसा तो तब मिलेगा ना जब रिश्वत ली गई होगी और रिश्वत दी गई होगी? आज मैं इस प्रेस कॉंफरेंस में कह रहा हूँ कि 17 सितंबर को शाम को 7 बजे मैंने नरेंदर मोधी को एक हजार करोड रुपे दिये थे कर लो गिरफतार उनको ऐसे तो कोई भी इस देश में खड़ा होगे कुछ भी कह देगा मैं कह रहा हूँ कि नरेंदर मोधी को 17 सितंबर की शाम को 7 बजे मैंने 1000 करोड रुपे दिये थे गिरफतार करोगे इस मेंसे पे नरेंदर मोधी को भी मेरे पास कुछ सबूत तो कहने का कोई तो मैं कहूंगा भी मेरे पास ये सबूत है मैंने दिये थे ऐसे ही कोई कुछ भी खड़ा होके कहा देगा और गिरफतार कर लो कि सौक रोड रुपे दिये, सौक रोड रुपे दिये, गोवा चुन, अरे कहां है सबूद? कोई सबूद नहीं है. यह policy इतनी शांदार policy थी, transparent policy थी, जो भरष्टाचार खतम कर देती पूरे के पूरे शरा दिली के अंदर इन्होंने लागू करने दी, पंजाब के अंदर इनकी चली नहीं क्योंकि पंजाब एक full state है. तो मैं मोदी जी को कहना चाहता हूं, मोदी जी, अगर केजरी वाल भरष्टाचारी है, तो फिर इस दुनिया के अंदर कोई इमानदार नहीं है. मुद्दा भर देश का प्रधान मंत्री जो सर से लेके पैर तक भरष्टाचार के अंदर डूबा हुआ है. उसके लिए भरष्टाचार मुद्दा कैसे हो सकता है? पिछले मार्च के आखरी हफते के अंदर मैंने इतने सारे assembly के अंदर इतने सारे गिनाय थे भरष्टाचार जो इन्होंने इतने भरष्टाचार गिनाय थे. इन्होंने तो मिरे को तब ही कह दिया था उस दिन जिस दिन assembly में मैंने speech दी थी शाम को संजे सिंग का message आया कि के अर्विंज या बगला नंबर आपका है. कल सत्यपाल मलिक जी ने एक interview दिया मैं वो सुन रहा था. सत्यपाल मलिक जी ने कहा मोधी जी को भरष्टाचार से कोई परहेज नहीं है. यह मैं तो नहीं कह रहा हूँ. यह तो उनके अपने governor कह रहे हैं. सत्यपाल मलिक जी कौन है? सत्यपाल मलिक जी मोधी जी के बहुत ख पाष्मिर का governor बनाया, फिर उन्हें गोवा का governor बनाया, फिर उन्हें मिजुर मिघाले का governor बनाया, उन्होंने कहा की मेरे जो interaction हुए मोदी जी के साथ उसमें पता चला है की मोदी जी को भ्रष्टाचार से किसी तरह का परहज नहीं हैं, उसी interview में उनने कहा की इन लोगों के ब्रश्टाचार करते हैं खूब पैसे कठे करते हैं लेकिन वो सारा पैसा मुख्यमंत्री अपने पास नहीं रखते हैं वो पैसा उपर भेजते हैं और वहां से वो पैसा उनकी दोस्त की कंपनियों के अंदर इंवेस्ट होता है मैंने भी तो इसी तरह का कुछ कहा था अपने उसमें तो चलो मेरी बात तो नहीं मानी अब तो गवर्नर इनके अपने गवर्नर कह रहे हैं तो ऐसा व्यक्ति जो इतना भ्रश्टाचार कर रहा है उसके लिए भ्रश्टाचार मुद्दा हो इनी सकता उनके लिए आदमी पार्टी के पीछे क्यों पढ़े हैं। 75 साल के भारत के इतिहास में किसी एक पार्टी को इतनी बुरी तरह से टार्गेट नहीं किया गया जिस तरह से आम आदमी पार्टी को ये लोग टार्गेट कर रहे हैं। नमबर तू को गिरफ्तार कर लिया, नमबर थ्री को गिरफ्तार कर लिया, और उनको गिरफ्तार करने का तो मकसद इनका यही था कि मेरे गर्दन तक पोहचना, तो अब यह मेरे पीछे पढ़े हैं, मुझ तक पोहचने की कोईशिश कर रहा हैं, किसी पार्टी को इस तरह से न पाटी नीदे पाई, गुजरात के अंदर तीस साल से बीजे पी की सरकार है। उस में बारा साल प्रधानमंतरी मोदी जी खुद वहाँ पे मुख्यमंतरी रहे थी साल के अंदर ये एक सरकारी सकूल ठीक नहीं कर पाए। भी एक भी सरकारी स्कूल ठीक नहीं कर पाए जब मोदी जी को फोटो खिचवाने के लिए सरकारी स्कूल में जाना था तो एक टेंपोरेरी क्लास एक टेंट के अंदर टेंपोरेरी क्लास बनानी पड़ी इनको फोटो खिचवाने के लिए फोटो खिचवाने लाइक सरकारी स्कूल भी नहीं बना पाई और पांच साल के अंदर दिल्ली के हमने सारे सरकारी स्कूलों का काया कल्प कर दिया पांच साल के अंदर हमने सारे सरकारी स्कूल ठीक कर दिये इस देश के लोगों को आम आदमी पार्टी ने एक उमीद दी है कि केवल आम आदमी पार्टी उनकी गरीबी दूर कर सकती है उनको शिक्षित कर सकती है उनके बच्चों को रोजगार दे सकती है आम आदमी पार्टी ने इस देश के लोगों को उमीद दी है प्रिधान मंत्री जी उस उमीद को कुचलना चाहते है प्रिधान मंत्री जी नहीं चाहते कि वो उमीद आगे बढ़े क्योंकि अभी तक इन सारी पार्टियों को कि मिलके जो डूट चल रही थी अगर इनको स्कूल बनवाने पड़ गए इनको अस्पताल बनवाने पड़ गए तो उनको लूटने के लिए पैसे नहीं बचेगा तो कल इन्होंने मेरे को बुलाया है मैं जाओंगा कल CBI में और मैं फिर से अंत में यही कहना चाहता हूँ कि प्रिधान मंत्री जी अगर केजरी वाल चवूर है केजरी वाल भ्रष्टाचारी है तो इस दुनिया में कोई मानदार नहीं है